Now students इस क्वेश्चन को देखिए, कह रहा Solve for x, okay. तो ये बहुत इजी क्वेश्चन है, कुछ नहीं करना है इसमें। देखो one upon x plus one, okay, और plus two upon x plus two is equals to four upon x plus four, okay. अब नीचे कंडीशन देके रखा है कि x minus one minus two minus four के इक्वल नहीं होगा, मतलब x की वैल्यू अगर इन तीनों में से कुछ भी आ गई तो उसको आप रिजेक्ट कर देना। चलो अब देखो, अब सबसे पहले आप यहाँ ब्रैकेट लगाओ, यहाँ भी ब्रैकेट लगाओ और यहाँ भी ब्रैकेट लगाओ, ओके। अब क्या करेंगे, ध्यान से चेक करिए, लेफ्ट हैंड साइड हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड एलसीएम ले लेंगे। कैसे लेते हैं आपको पता है कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो बस, नीचे वालों को, है ना, याद है, x plus one into x plus two, okay, ये इधर मल्टीप्लाई करेगा, ये इधर, तो x plus two into one कितना हो जाएगा, एक्स प्लस टू, ओके, और plus two into x plus one, ये लीजिए two into x plus one, ठीक है ना, ये एक्स लिखा हुआ है, two into x plus one is equals to में four upon x plus four, correct. चलो सॉल्व करो इसको थोड़ा सा, तो देखो एक्स प्लस टू तो ऐसे ही रहेगा ये न्यूमरेटर में, ठीक, इसका ब्रैकेट हटा दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और plus two into x two x और plus two into one two, और अपॉन में नीचे देखो, नीचे अभी ऐसे ही रहने दो आप, एक्स प्लस वन, या एक काम कर लो नीचे भी मल्टीप्लाई कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। चलो देखते हैं क्या होता है, नीचे मल्टीप्लाई करो, x into x x square और प्लस वन इंटू एक्स या x into two two x और plus one into x x और प्लस एक वन इंटू टू टू, ये लीजिए, is equals to क्या हो जाएगा, four upon x plus four, सही है। अब ध्यान दो जरा, नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, यहाँ से ध्यान से चेक करिएगा, x plus two x three x, okay, so three x और plus two plus two four, upon में, अपॉन में क्या आ गया आपके पास, एक्स स्क्वायर और plus two x plus x three x और प्लस टू। अब कुछ लोग क्या करेंगे, थ्री एक्स से थ्री एक्स काट देंगे, ऐसा नहीं कर सकते हो आप, okay. Four upon x plus four, now ये हो गया, ठीक। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक, कैसे करेंगे, इसको उठा के इससे मल्टीप्लाई करेंगे, यानी कि थ्री एक्स और plus four into x plus four और is equals to लगा के इस पूरे ब्रैकेट को फोर से करोगे, यानी कि फोर इंटू ये वाला ब्रैकेट, इसको इससे करो, this into this is equals to this into this, four in the bracket x square और प्लस थ्री एक्स और प्लस टू, करेक्ट, सही है। अब देखिए जरा आप क्या करेंगे, नाउ देखो थ्री एक्स इंटू एक्स कितना हो जाएगा, थ्री एक्स स्क्वायर और plus three x into four, three four था ट्वेल्व एक्स और plus four into x four x, है ना, और प्लस फोर फोर जा हो जाएगा सिक्सटीन is equals to, यहाँ से होगा four into x square four x square और प्लस फोर थ्री जा होता है ट्वेल्व एक्स और प्लस फोर टू जा होता है एट, सही है, फोर से अंदर मल्टीप्लाई कर दिया। नाउ अब ध्यान दें स्टूडेंट्स, ये थ्री एक्स स्क्वायर तो आपका ऐसे ही रहेगा। अब देखो twelve x plus four x कितना होता है आपका, सिक्सटीन एक्स और प्लस में सिक्सटीन बच गया, is equals to four x square और प्लस ट्वेल्व एक्स और प्लस एट, ओके।
नाउ अब ध्यान दो जरा, अब हम क्या करेंगे, ध्यान से चेक करना, लेफ्ट हैंड साइड से थ्री एक्स स्क्वायर उधर भेजोगे तो ये वाला और ये वाला क्या हो जाएगा, समझो फोर एक्स स्क्वायर और ये थ्री एक्स स्क्वायर उधर जाएगा तो four x square minus three x square, x square बचेगा उधर, तो इन दोनों का काम हो गया, है ना। अब क्या करेंगे, ट्वेल्व एक्स, ध्यान से चेक करना, <clears throat> ये सिक्सटीन एक्स और ट्वेल्व एक्स है ना, तो ट्वेल्व एक्स उधर ही है, हम सब कुछ कहाँ ले जा रहे हैं, राइट हैंड साइड ले जा रहे हैं, और लेफ्ट में जीरो बच जाएगा, ठीक, लेफ्ट में क्या बच जाएगा आपका, जीरो बच जाएगा, ध्यान से करिएगा, ओके। तो लेफ्ट हैंड साइड जीरो बच जाएगा, सिक्सटीन एक्स को उधर भेजोगे, बताओ twelve x minus sixteen x minus four x, ठीक, और उसके बाद सिक्सटीन को उधर भेजोगे एट के पास, तो एट माइनस सिक्सटीन कितना होता है, माइनस एट होता है, ये लीजिए। तो इस तरीके से आपको साफ साफ दिख रहा है x square minus four x minus eight is equal to zero, तो x square minus four x minus eight is equal to zero, सही है। तो ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई है, इसको आप सॉल्व कर लेंगे, क्या आ रहा है, x square minus four x minus eight is equals to zero आ रहा है। चलिए इसको देखिए, इसको हम सॉल्व करते हैं, x square minus four x minus eight is equals to zero, okay. तो अब ध्यान दो जरा, देखो इसको ना स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से तो मुश्किल है ये हो पाएगा, देखो नहीं हो पाएगा, मैं आपको दिखाता हूँ। माइनस एट को इधर मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा बताओ, minus eight into x square minus eight x square, और मिडिल टर्म क्या आपका माइनस फोर एक्स है, है ना। तो इसको अगर आप स्प्लिट करोगे तो कैसे करो, कुछ नहीं कर पाओगे आप, चेक कर लो, minus two x minus two x करोगे तो माइनस फोर एक्स आ जाएगा, लेकिन माइनस टू एक्स को माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई करने पर कितना आना चाहिए, माइनस एट नहीं आ रहा है, कितना आ रहा है, फोर एक्स स्क्वायर आ रहा है, तो बात बन नहीं पा रही है, ठीक है। सुनो, जब भी स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से ना बन रहा हो आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला तुरंत लगा दो, क्योंकि उसने हमसे क्वेश्चन में क्या बोला था, पढ़ लीजिए, क्वेश्चन में बोला था कि बस सॉल्व कर दो। अब सॉल्व तो हम चाहें जैसे करें ना, तो हम एक काम करेंगे, हम यहाँ, हम यहाँ लगाएंगे क्वाड्रेटिक फॉर्मूला, तो इसको कंपेयर करो आप ए एक्स स्क्वायर और प्लस बी एक्स और plus c is equals to zero से, ठीक। ए कितना हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, और बी कितना हो जाएगा यहाँ, एक्स का कोफिशिएंट माइनस फोर, और सी कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस एट, करेक्ट। तो यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास, क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगाइए, x is equals to minus b plus minus root over b square minus four a c, ठीक, डिवाइडेड बाय टू ए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, x is equals to minus b कितना है, माइनस फोर, ओके, ये वाला माइनस ऐसे ही है और बी खुद ही क्या है, नेगेटिव है, plus minus root over b square minus four a c, okay. देखो एक बात बताऊं, b square minus four a c अगर परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो आप स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म में आपको परेशानी होगी, होने को तो हो जाएगा, है ना, रूट वूट में कुछ लेके हो जाएगा, लेकिन याद रखिए अगर b square minus four a c perfect square नहीं है तो आप समझ लेना क्वाड्रेटिक फॉर्मूला लगेगा। मतलब समझो आप स्टार्टिंग में ही चेक कर सकते थे, क्या, ये देखो चेक कर रहा हूं मैं, मैं स्टार्टिंग में ही क्या निकाल लेता, b square minus four a c निकाल लो, परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं आएगा, चेक कर लेना। बी का स्क्वायर, बी कितना है माइनस फोर, माइनस फोर का square minus four into a into c, a कितना है वन और सी कितना है माइनस एट।
सॉल्व करोगे, माइनस फोर का square sixteen, minus minus plus four eight the thirty two, thirty two plus sixteen कितना होता है बताइए, ये होता है फोर्टी एट। अब बताओ क्या फोर्टी एट एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? नहीं भाई, परफेक्ट स्क्वायर नहीं पता आपको, जैसे कि फोर, टू का स्क्वायर फोर होता है, जैसे कि थ्री का square nine, nine perfect square होता है, जैसे कि फोर का स्क्वायर सिक्सटीन परफेक्ट स्क्वायर होता है, फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव परफेक्ट स्क्वायर होता है। फोर्टी एट थोड़ी ना परफेक्ट स्क्वायर है, फोर्टी एट कौन से नंबर का स्क्वायर है भाई बता दो, नहीं है, ठीक है। तो forty eight perfect square number नहीं है, तो वही मैं कह रहा हूं आपसे कि अगर आपका b square minus four a c यानी कि डिस्क्रिमिनेंट परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं आ रहा है, ठीक है ना, तो आप समझ लेना स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से वहां परेशानी होने वाली है, आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला के लिए ही जाना पड़ेगा, ठीक। तो क्वाड्रेटिक फॉर्मूला के लिए हम गए और b square minus four a c निकाला तो कितना आ रहा है फोर्टी एट, तो इसकी जगह हम क्या रखेंगे फोर्टी एट, सही है, अपॉन में टू इंटू ए, ए कितना है चेक कर लो, ए है वन, तो यहां से आ जाएगा x is equals to minus minus plus यानी कि प्लस का four plus minus square root of forty eight को हम क्या लिखेंगे
फोर फोर।
सिक्सटीन, हाँ सिक्सटीन इंटू थ्री लिख दिया फोर्टी एट को, और अपॉन में टू इंटू वन टू। देखो ये मैंने बहुत इंपॉर्टेंट बात आपको बता दी भाई, अगर आपके दिमाग में बैठा हो ये बात कि अगर b square minus four a c perfect square नहीं आ रहा है तो समझ जाना splitting, splitting the middle term से परेशानी होगी, तो वहां आपको क्वाड्रेटिक फॉर्मूला के लिए ही जाना पड़ेगा, ठीक। चलो अब होने को तो हो जाएगा स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म से जैसे तैसे दिमाग लगा के, है ना, पर इतना टाइम होता नहीं एग्जाम में। चलो अब यहां से क्या आएगा बच्चों, चेक कर लीजिए, x is equals to कितना हो रहा है फोर प्लस माइनस, अब बच्चों ध्यान दें, ध्यान दें प्लीज ध्यान दें, सिक्सटीन का स्क्वायर रूट तो फोर हो गया है ना, और रूट थ्री अंदर ऐसे ही बच जाएगा, ठीक, अपॉन में क्या हो गया टू। अब आप क्या करोगे चेक कर लो एक बार, आप क्या करोगे बच्चों, एक बार यहां से x is equals to four, अब ध्यान देंगे एक बार बीच में प्लस लेंगे तो plus four root three by two, एक बार तो ऐसा होगा, और दूसरी बार, दूसरी बार x is equals to four है ना, और बीच में क्या लेंगे माइनस, तो four minus root three upon two, सही है। अब यहां से क्या हो जाएगा x is equals to, यहां से हम क्या करेंगे टू कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा टू टू द फोर होता है, फिर टू टू द फोर, तो two root three upon two, two से टू कट जाएगा और x कितना आ जाएगा बताइए two plus two root three, यानी कि एक तो x का वैल्यू ये रहा two plus two root three, सही है, और दूसरा वैल्यू ये रहा आपका, ये लीजिए x is equals to, ठीक, तो यहां से अगर टू कॉमन लोगे तो two minus two root three upon two, two से टू कट गया तो x का दूसरा वैल्यू कितना आ गया two minus two root three, ये लीजिए आ गया, सही है।